ॐ योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैद्यकेन योपाकरोतं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि। पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि। दोस्तों मित्रों, योग यूं तो वैदिक काल से जाना जाता है, परंतु क्या योग महर्षि पतंजलि से पूर्व रहा? हाँ, निश्चित रूप से योग महर्षि पतंजलि से पूर्व भी था। और मैंने कहा वैदिक कालीन जो युग है वो लाखों करोड़ों वर्ष पुराना उसका हम कालखंड जान सकते हैं। और एक इस दृष्टिकोण से भी हम इस बात को ध्यान में रखें कि वेद के काल में जो योग के मूल वक्ता जिसको कहा जाता है वह महर्षि हिरण्यगर्भ को कहा जाता है। और महर्षि पतंजलि ने उसे एक आधुनिक दृष्टिकोण से, महाभारत काल के बाद के दृष्टिकोण में उसको योग को निरूपित किया, एक श्रृंखलाबद्ध किया, उसको नियामक के रूप में हम जानते हैं। महर्षि पतंजलि के दृष्टिकोण से योग में जो भ्रांतियां थीं वो भ्रांतियां दूर हुईं और योग एक व्यवस्थित क्लासिफिकेशन के साथ लोगों के सामने आया। एक साइंस के रूप में योग को माना गया कि आप ऐसा ऐसा करेंगे तो ये अचीव करेंगे। जैसे एक और जमा एक दो होता है, ऐसे ही अष्टांग योग का नियमित निरूपण करने के साथ आप बिल्कुल ठीक वैसे ही एक एक क्रम से ऊंची सीढ़ी को प्राप्त करते जाएंगे और मोक्ष और समाधि को प्राप्त कर सकते हैं। आ, मैंने कहा कि जैसे माँ बच्चे की रक्षा करती है, ऐसे ही भाष्य भाषा से अलग हटकर जो जिज्ञासुओं का शब्द ज्ञान में बहने से रोकते हुए उनका ठीक ठीक मार्गदर्शन करता है। मेरे साथ यदि हम बात करें तो यह योग दर्शन महर्षि वेदव्यास प्रणीत है, स्वामी सत्यपति जी ने इसका व्याख्या की है और हम बहुत से लोग इसको पढ़ते हैं। जैसे योग दर्शन के सूत्र पतंजलि योगपीठ में आज्ञा दीदी साध्वी देवप्रिया जी ने इसको बहुत अच्छे से इसको जेब में रखने के लिए इस प्रकार तैयार किया है और ये एक सौ पचानवे सूत्र मात्र इसको हम इस प्रकार अपने पॉकेट में भी रख सकते हैं और इसको स्मृति के दृष्टिकोण से जो यह जीवन को दिशा और दशा देने वाले ये सूत्र हैं, योग साधकों को इसको अवश्य ही स्मरण भी करना चाहिए, इसका पूर्णतः ज्ञान भी होना चाहिए, तभी वह योग का व्यवहारिक ज्ञान कर सकते हैं। नहीं तो योग में जो भ्रांतियां चली आ रही हैं आप उसमें बह जाएंगे साहब, आप खो जाएंगे कि आखिर योग क्या है।
योग के विषय में जब बात आती है तो वेद की बात आती है, उपनिषद की बात आती है। वेद उपनिषद के बाद की जो धारा है वह है दर्शन। भारतीय ज्ञान परंपरा में षड दर्शन की बात आती है और षड दर्शन की बात हम करें तो याद करने के दृष्टिकोण से तो हम याद कर सकते हैं कि एक पूर्व मीमांसा है, उत्तर मीमांसा है, वैशेषिक है, न्याय है, सांख्य है, योग है। इस प्रकार उसके दो दो आप जोड़े बनाकर भी उसको याद कर सकते हैं कि ये सांख्य के इसके और भी महत्वपूर्ण बिंदु हैं, ये आपस में एक दूसरे के पूरक भी इनको कहा जा सकता है। परंतु अध्ययन के क्रम से यदि हम बात करें तो पूर्व मीमांसा का पहले अध्ययन किया जाता है, फिर वैशेषिक, फिर न्याय, तदुपरांत योग, उसके बाद सांख्य और अंत में उत्तर मीमांसा जिसे वेदांत कहा जाता है। यह षड दर्शन की परंपरा में आते हैं। आज का जो मेरा संदर्भ है वह क्योंकि पतंजलि योगदर्शन है तो हम उसमें सांख्य दर्शन की भी चर्चा आवश्यक करेंगे, क्योंकि दोनों पूरक हैं। सांख्य जहां बहुत स्पष्ट करता है कि वह संख्या को द्योतक है, उसमें संख्या के ऊपर विशेष बल दिया गया है। प्रकृति के विषय में कहा गया है कि प्रति प्रकृति और चेतन के विषय में कहा गया है, और उस के यदि तत्वों की बात की जाए तो 25 तत्वों से उसको निरूपित किया गया है। हम जब इसको बात कर रहे थे, मैं आदमी दीदी से पूछ रहा था कि क्या हम इसको जान सकते हैं, तो बात आई कि मूल प्रकृति प्रधान तत्व, उससे महत्तत्व बुद्धि, बुद्धि से फिर अहंकार, अहंकार से एक तरफ तो पांच ज्ञानेंद्रियां, कर्म इंद्रियां और उभय इंद्रिय मन, ग्यारह तत्व, और एक तरफ पांच तन्मात्राएं, पंच महाभूत, ये और एक पुरुष चेतन, ऐसे 25 तत्व निरूपित होते हैं। तो पुरुष की चर्चा आई है, परंतु ईश्वर की चर्चा इसमें स्पष्टता नहीं आई है। योग में ईश्वर को, तत्व को भी बहुत सीधे सीधे से स्वीकार किया गया है। महर्षि कपिल ने जो सांख्य दर्शन के रचयिता हैं, वह योग के मूल तत्व के विषय में बात रख रहे हैं, तात्विक जानकारी दे रहे हैं और दर्शन की जानकारी महर्षि पतंजलि दे रहे हैं इन योग सूत्रों के माध्यम से। अथ योग अनुशासनम योगश्चित्त वृत्ति निरोधा तदा द्रष्टु स्वरूपे अवस्थानम। इन सूत्रों के माध्यम से, इन एक सौ पचानवे सूत्रों के माध्यम से यह प्रक्रिया आगे बढ़ती है। आइए हम देखते हैं कि जो चार पाद हैं पतंजलि योगदर्शन के, वो चार पाद कौन से हैं और उसमें कितने सूत्र हैं। उसमें चार पाद, समाधि पाद, साधना पाद, विभूति पाद और कैवल्य पाद हैं। तो साधना पाद की बात बाद में आई है, पहले समाधि पाद की बात आई है। तो आप लोगों को लगता होगा कि साधन तो बाद में बता रहे हैं, समाधि पहले बता रहे हैं। एक सामान्य जिज्ञासु के दृष्टिकोण से आपके मन में यह प्रश्न उठना स्वाभाविक है और सहज है। मेरे मन में भी यह प्रश्न उठा, मेरी जिज्ञासा भी मेरे गुरुजनों ने शांत की। मैंने पूछा कि पहले समाधि, जो समाधि तो सबसे अंतिम तत्व है अष्टांग योग में, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। अष्टांग योग की परिकल्पना में अंतिम जो सीढ़ी है वो समाधि है। परंतु व्यास भाष्य में भी योग को क्या कहा गया? योग समाधि, योग समाधि है। हमने कहा कि महर्षि पतंजलि तो कह रहे हैं योग चित्त वृत्ति निरोधा, योग तो चित्त की वृत्तियों को निरुद्ध का नाम है। तो उन्होंने कहा जो चित्त की वृत्तियां जब निरुद्ध हो जाएंगी तो जो स्थिति घटित होगी उसे ही समाधि कहते हैं। तो हमने कहा चलो ये तो मान में आता है, समझ में आता है, परंतु सबसे पहले समाधि की चर्चा क्यों? तो कहते हैं कि ऋषि जो होते हैं वह सबसे महत्वपूर्ण बात सबसे पहले कहते हैं। जो उच्च कोटि के लोग हैं, जिन जो लोग योग साधक हैं, उनके लिए समाधि पाद है, ताकि वो साधना में प्रवीण हो चुके हैं तो वह समाधि की ओर अग्रसर हों। और उसके बाद क्रिया योग की बात आती है, साधन की बात आती है। हमने कहा अष्टांग योग की चर्चा ही नहीं आई पहले समाधि पाद में, तो उन्होंने कहा ना ये साधन है और ये साधन अष्टांग योग दूसरे पाद से आरंभ हो रहे हैं। पहले दूसरे पाद में पांच तत्व और तीसरे पाद में फिर तीन तत्वों की बात की गई है। इस तरह ये क्रम आगे बढ़ता है। फिर विभूति पाद और अंत में कैवल्य पाद की बात आती है। महर्षि पतंजलि ने योग दर्शन के माध्यम से व्यक्तिगत जीवन की समस्याओं का और वैश्विक जीवन की समस्याओं का भी क्या सुंदर समाधान दिया है, अद्भुत है साहब। प्रतिपक्ष की भावना के माध्यम से किस प्रकार आप अपने जीवन की नकारात्मकता को नियंत्रित कर सकते हैं, उसको जानने के लिए आपको चित्त को समझना बहुत आवश्यक है। चित्त को केवल मात्र एक एकांगी रूप माइंड कहकर उन्होंने समाप्त नहीं कर दिया, चित्त का विशेष व्याख्यान किया और विशेषतः उसकी चर्चा करते हुए उसकी अवस्थाओं के विषय में चर्चा की। चित्त किस प्रकार उसके लिए विक्षेप अंतराय क्या क्या आते हैं, किस प्रकार चित्त के अंदर नकारात्मकता आती है, किस प्रकार उसके अंदर सकारात्मकता लाई जा सकती है, चित्त की प्रसन्नता कैसे प्राप्त की जा सकती है, उसकी चर्चा की, प्रतिपक्ष भावना की चर्चा की, साधक और बाधक तत्वों की बात आपके सामने स्पष्टता से आएगी, विक्षेप की बात सामने आएगी। और साथ में एक बात कि उन्होंने मोक्ष को ऐसा नहीं माना कि पता नहीं कितने वर्ष कितने जन्म तक आपको करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि अभी करो और अभी प्राप्त कर सकते हैं। तीव्र संवेगा नाम आसन्नः, ऐसा नहीं कि यह प्राप्तनीय वस्तु ही नहीं है। आप समाधि को, मोक्ष को, जीवन मुक्ति को जीवन में रहते हुए कैसे प्राप्त कर सकते हैं, यदि ये सीखना है तो आइए महर्षि पतंजलि का योग दर्शन आपको आमंत्रित करता है। योग दर्शन में बहुत ही कठिन और गूढ़ रहस्यों को बहुत सरलता के साथ प्रस्तुत किया गया है। ईश्वर तत्व के विषय में इतनी सरलता के साथ प्रस्तुति की गई है साहब, एक यदि सूत्र आप समझ लें, क्लेश कर्म विपाकाशाई रप्रः मृष्टः पुरुष विशेषः ईश्वरः, यदि एक इस डेफिनेशन को संपूर्ण दुनिया समझ जाए तो मुझे लगता है कि सारी भ्रांति दूर हो सकती है और सब में वो ब्रह्म तत्व दिखाई दे सकता है, जो योगेश्वर भगवान कृष्ण कहते हैं, यो माम पश्यति सर्वत्र सर्वम च मयि पश्यति।
यह जो भाव है, ब्रह्म तत्व का भाव है, वह भाव पैदा हो जाएगा और फिर कहीं विद्वेष होने की कोई संभावना ही नहीं बचती। योग दर्शन में अनेक प्रकार की सिद्धियों के विषय में बताया गया है, कैवल्य के विषय में बताया गया है, उसकी चर्चा हम आपके साथ साझा करेंगे। और आप पुण्य कर्म करते हैं तो क्या प्राप्त होता है? जाति, आयु और भोग प्राप्त होता है, उसका चिंतन यहाँ आपको दिखाई दिया है। और कैवल्य में होता क्या है? आप अपने को और आत्मा में प्रतिष्ठित होना ही कैवल्य है। यह चिंतन आपके सामने आएगा। ईश्वर तत्व के विषय में एक गहन आपको समझ पैदा होगी और अपने से कैसे जुड़ा जाता है, केवल अपने से नहीं, समाज के साथ कैसे जुड़ा जाता है, ईश्वर के साथ कैसे जुड़ा जाता है, उसकी चर्चा आएगी। यम यदि आपका व्यक्तिगत जीवन के नियमों को दर्शाता है तो नियम वो तत्व हैं, वो पांच तत्व बताए हैं जो सार्वभौमिक हैं, उनको यदि हमने जीवन में ढाल लिया, वो डिसिप्लिन ऑफ यूनिवर्सल लॉज हैं जिनको जीवन में ढाल लिया तो हम विश्व में कहीं पर भी जाकर रह सकते हैं और आनंद के साथ जीवन व्यापित कर सकते हैं। बात आती है चित्त की। चित्त में पांच अवस्थाएं बताई गई हैं और पांच अवस्थाएं क्या हैं चित्त की? मूढ़, क्षिप्त, विक्षिप्त, एकाग्र और निरुद्ध अवस्था। परम श्रद्धेय स्वामी जी महाराज के, परम श्रद्धेय आचार्य श्री के विभिन्न उद्बोधनों को सम-, समझने के बाद, सुनने के बाद मैं इस बात को जिम्मेदारी के साथ साझा कर सकता हूं कि योग एकाग्र अवस्था से शुरू होता है और निरुद्ध अवस्था पे जाके समाप्त होता है। योगश्चित्त वृत्ति निरोधः, चित्त की वृत्तियों का निरोध करना ही योग का मूल लक्ष्य है। यह बात हमें पहले ही सूत्र में महर्षि पतंजलि ने समझा दी है। परंतु मूढ़, क्षिप्त, विक्षिप्त, जहां रज, तम और सत्व गुणों की प्रधानता की बात आती है, परंतु साम्यावस्था जो है वो शुरू होती है एकाग्र से और उसकी उच्च अवस्था प्राप्त होती है निरुद्ध अवस्था में। आइए इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। अ, पांच वृत्तियां कौन सी हैं? किन पांच वृत्तियों से जो मन की ऑसिलेशंस कहते हैं, माइंड की ऑसिलेशंस हैं, जो मन में विभिन्न प्रकार की एक्टिविटीज होती हैं, वो कौन से पांच तत्व हैं और वो क्या हमारे जीवन में बाधक तत्व हैं या हमारे जीवन में उनका लाभ भी होता है? यह प्रश्न प्रत्येक योग शिक्षक, योग से जुड़े हुए साधक और एक कार्यकर्ता के मन में सहज ही उभर जाते हैं। वो पांच तत्व कौन से हैं? प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा, स्मृत्या, पंचतय्यः। तो ये जो पंचतय्या वृत्तयः पंचतय्यः क्लिष्टाः अक्लिष्टाः, और ये केवल मात्र आपके जीवन में हानिकारक तत्व नहीं है, ये आपकी समाधि में साधक तत्व भी बन सकते हैं। आपको इसको केवल उपयोग करना आना चाहिए। प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा, स्मृति, ये यदि आपने इसका सही उपयोग नहीं किया तो ये आपके साधना की यात्रा में, मोक्ष की यात्रा में बाधक तत्व बन जाएंगे। परंतु आपने यदि इनको सहज रूप से ठीक से समझ लिया, महर्षि पतंजलि को जान लिया, तो आप इसको बाधक नहीं साधक भी बना सकते हैं। ये क्लिष्ट भी हैं परंतु ये अक्लिष्ट भी हैं। हम इसकी छोटी सी डेफिनेशन एक शब्द में यदि करना चाहें तो प्रमाण क्या है? The correct knowledge. विपर्य क्या है? इनकरेक्ट नॉलेज। विकल्प क्या है? इमेजिनेशन, जहां सत्य कुछ नहीं है, इमेजिनेशन में बात हो रही है। निद्रा क्या है? स्लीप। और स्मृति मायने मेमोरी। इन पांच तत्वों की जानकारी आपके साथ हमने साझा की। यही पांच वृत्तियां हैं। आइए इसको साधने का प्रयास करते हैं। तो जो मैं बात कह रहा था कि यम नियम की बात आ रही है, यम नियम क्या है? जाति, देश, काल, समय अनविच्छिन्नः सार्वभौमः महाव्रतम। तो ये सार्वभौमिक महाव्रत हैं जब यम और नियम की बात आ रही है, और इसका चित्त के साथ बहुत गहरा संबंध है, क्योंकि अहिंसा की बात आ रही है। अहिंसा के साथ साथ बात आ रही है सत्य की, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह की बात आ रही है। ये यम और नियम हमारे जीवन में अत्यंत महत्वपूर्ण है। शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधान की बात आ रही है। अब ईश्वर प्रणिधान बहिरंग योग भी है और अंतरंग योग भी है। यह अपने को गहनता के साथ इसको समझने पर ही हम समझ पाएंगे। और आज इस पेंडेमिक में जहां पूरी दुनिया तनावग्रस्त है, मृत्यु के भय से ग्रसित है, उसमें आज भी एक तत्व सबसे महत्वपूर्ण है कि आप इस सारे पेंडेमिक से बच सकते हैं। कैसे? शौच से। आप अपनी और सामाजिक दृष्टिकोण से यदि चहुं और स्वच्छता का ध्यान रखते हैं तो समय समय पर हाथ धोना, अपनी स्वच्छता का ध्यान रखना, यही तो मूल बात है। परंतु केवल मात्र महर्षि पतंजलि शारीरिक स्वच्छता की बात नहीं कर रहे, वैचारिक स्वच्छता की बात भी करते हैं, वैचारिक पवित्रता की बात कर रहे हैं, मानसिक पवित्रता की बात कर रहे हैं, आत्मिक और आपकी भावनात्मक पवित्रता की बात कर रहे हैं। ये है शौच का कितना गहरा अर्थ है। और यदि हम अहिंसा की बात करते हैं तो अहिंसा प्रतिष्ठायाम तन्निधो वैर त्यागः, तो वैर पूर्णतः समाप्त हो जाएगा यदि अहिंसा की बात आए। महर्षि पतंजलि का जो अहिंसा का तत्व है वो कितना गहरा है साहब। मनसा वाचा कर्मणा आप किसी से द्वेष नहीं करें। आपने ऐसा नहीं कृत कारित अनुमोदित, मैंने तो नहीं किया परंतु मैंने किसी को प्रेरित कर दिया, किसी से करवाया तो नहीं परंतु मैंने उसका अनुमोदन कर दिया, वो भी हिंसा है। किसी के मन के ऊपर भी यदि आपके कहने से कुछ दुष्प्रभाव पड़ता है, उसको यदि पीड़ा होती है, वो भी हिंसा है। इतना गहरा यदि संवेदनात्मक अध्ययन किसी ने अहिंसा का किया है तो महर्षि पतंजलि और उस पर जो वेद भाई व्यास भाष्य लिखा है, इसका जो प्रभाव है, मुझे लगता है इसको अपने प्रत्येक साधक को पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए। ये पूर्णतः जीवन का रूपांतरण कर सकता है। मैं ये चर्चा कर रहा था आपके साथ कि समाधि, साधना, विभूति और कैवल्यपात के साथ हम आगे जब बढ़ते हैं, इन सूत्रों के साथ हम आगे जब बढ़ते हैं, तो हम पाते हैं कि किस प्रकार योग सूत्र का जो गोल है हम उसको अचीव कर सकते हैं। और वह तब तक अचीव नहीं हो सकता जब हम आगे जाएंगे कि चित्त की साधना, चित्त को किस प्रकार हम साधें। जो चित्त चतुष्टय है, योग दर्शन में जब हम बात करते हैं, जबकि सांख्य दर्शन में जब हम बात करते हैं तो वहाँ प्रधान से महत और महत से अहंकार तत्व की बात आती है और मन को उभय इंद्रिय के रूप में माना गया है। परंतु यहाँ जब चित्त की बात आप देखेंगे योग दर्शन में तो बहुत क्लियर से बात आएगी, मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार, ये चार तत्वों के साथ यह चित्त शब्द को जोड़ा गया है। इसकी बहुत चित्त को चतुष्टय के दृष्टिकोण से जाना गया है और तब उसके ऊपर चिंतन किया गया है, आखिर मन क्या है, बुद्धि क्या है, अंतःकरण क्या है और चित्त क्या है, उसकी अलग अलग परिभाषाएं, उसको कैसे साधा जाए, उसकी अलग अलग योजना, इस पूरे महर्षि पतंजलि योगपीठ का जो ये साइंटिफिक व्यू है इसको समझने की आवश्यकता है। अब इसके विषय में हम आगे चर्चा करेंगे। आगे देखेंगे तो कि अष्टांग योग है, ये अष्टांग योग जो है वो शुरू कहाँ से होता है? वो यम से शुरू होता है। नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, ये आठ अंग महर्षि पतंजलि ने बताए हैं। और यदि हम देखें ये जो आठ अंग हैं इनमें यम जो है अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह, यह जिसे ब्रह्मचर्य है, ब्रह्मचर्य में ब्रह्मचर्य प्रतिष्ठायाम वीर्य लाभा, ये यद्यपि वीर्य लाभ के दृष्टिकोण से कहा गया, परंतु ब्रह्मचर्य जीवन में ब्रह्म तत्व को अपने जीवन में धारण करना, यह भी ब्रह्मचर्य की परिभाषा। आप यदि व्यास भाष्य पढ़ेंगे तो जो वैवाहिक व्यक्ति हैं वो कैसे ब्रह्मचर्य का धारण कर सकते हैं, वह एक सात्विक जीवनचर्या को जीते हुए भी ब्रह्मचर्य में रह सकते हैं। यह चिंतन महर्षि पतंजलि का बहुत गहरा चिंतन है। और मैंने कहा कि शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय के साथ जब हम आगे बढ़ते हैं, नियम की चर्चा करते हैं, तो ये नियम में भी cleanliness of the body and mind, इसको मैंने कहा कि कितना गहरे तत्व पर बताया गया। संतोष, कंटेनमेंट, तपह, तपह अपने तप की जो परिभाषा है, मुझे लगता है कि मुझे वो आपके साथ साझा करनी चाहिए। जब हम बात करते हैं तप की, तो तप में बहुत स्पष्ट कहा गया, काय इंद्रिय सिद्धि अशुद्धि क्षया तपसः। काय और इंद्रिय की जो अशुद्धि है उसको समाप्त करना, उसका क्षय करना और उसकी सिद्धि के माध्यम से मोक्ष तत्व को प्राप्त करना, यह तप की उन्होंने परिभाषा बताई। और कितनी गहरी परिभाषा है ये तप की। तप के बाद हम बात करते हैं सुख और दुख में किस प्रकार समावस्था में बना रहना, किस प्रकार विपरीत परिस्थितियों में एक साधक की बना एक स्थित प्रज्ञ के रूप में रहना, यह तप की परिभाषाएं कितनी गहरी परिभाषाएं हैं। यदि हम साधक इसको समझ लें तो कितने ही प्रकार के द्वंद्वों से हम बच सकते हैं, किस कितने ही प्रकार के कष्टों से हम बच सकते हैं। स्थिर सुखम आसनम, जो स्थिरता का आभास करवाता है, सुख का आभास करवाता है, वह सब आसन की उसमें डेफिनेशन में आते हैं। ये आसन की जब बात आती है तो बहुत से लोग ये समझते हैं कि पतंजलि योगपीठ में आसनों को महत्व नहीं दिया जाता। हम महत्व देते हैं और बहुत अच्छे से महत्व देते हैं। इसे हम कहते हैं बॉडीली मॉडिफिकेशंस। जो पोस्चर्स हैं वो बॉडीली मॉडिफिकेशंस का कार्य करते हैं, जो आपका स्ट्रक्चरल मॉडिफिकेशन है उसका कार्य करते हैं। क्योंकि जब तक आपका स्ट्रक्चर ठीक नहीं होगा, अलाइन नहीं होगा, हम फिजिक्स के दृष्टिकोण से देखें अलाइनमेंट बहुत महत्वपूर्ण है। और अलाइनमेंट कैसे आती है? वो पोस्चर से आती है। और केवल मात्र इसकी बात नहीं है, जब हम बात करते हैं अपने दर्शन की, वैदिक वांग्मय की बात करते हैं, तो बहुत अच्छे से कहा गया शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। ये शरीर तो धर्म कमाने का मूल साधन है साहब, परंतु उसको कब, जब शरीर तैयार हो, साधना कब घटित होगी, मोक्ष कब घटित होगा, तप हम कब कर पाएंगे? जब शरीर हमारा साथ देगा। तो शरीर के ऊपर विशेष चिंतन किया गया। तो जब यात्रा आरंभ हुई है तो उस यात्रा में तीसरे ही पायदान पर महर्षि पतंजलि ने आसन को रखा है कि आइए पहले अपने शरीर को साध लेते हैं, आपका स्ट्रक्चर बैलेंस कर लेते हैं। परम श्रद्धेय स्वामी जी महाराज बहुत अच्छे से कहा करते हैं कि एक अपना हार्डवेयर है और एक सॉफ्टवेयर है। तो पहले हार्डवेयर की चिंता करते हुए आइए फिर हम सॉफ्टवेयर की चर्चा करेंगे। परंतु आज हम जिस चर्चा को यहाँ पर आप विराम देने से पहले इतनी बात आपके साथ साझा अवश्य करना चाहते हैं कि हार्डवेयर मायने अपना शरीर, ये जो पंचभौतिक शरीर है इसकी कल्पना की गई है महर्षि पतंजलि द्वारा। ये पंच तन्मात्राओं द्वारा बना हुआ, ये उभय इंद्रियों द्वारा, इसमें क्या है इसको अपने को ध्यान से समझना होगा। ये शरीर कहाँ से बना हुआ है, ये प्रकृति और चेतन तत्व क्या है। जैसे मैंने कहा सांख्य में प्रकृति और चेतन की बात आती है, परंतु योग दर्शन में प्रकृति, जीव और ईश्वर त्रैतवाद की बात आती है। और महर्षि दयानंद इस दर्शन की बहुत प्रशंसा करते हैं और इस विषय में बहुत गहरे से उनका अध्ययन है। मैं आज इस बात को भी आपके साथ साझा करना चाहता हूं। मेरे लिए भी एक अचरज का विषय था कि महर्षि दयानंद के साथ साथ महर्षि दयानंद के समकालीन श्री रामकृष्ण परमहंस के शिष्य स्वामी विवेकानंद ने भी इस पतंजलि योगदर्शन को बहुत गहरे से पढ़ा और न केवल पढ़ा अपितु इसका इंग्लिश में भाष्य किया। आज पूरी दुनिया इस भाष्य को पढ़कर योग की ओर अग्रसर हो रही है। तो आधुनिक काल के इन दोनों योगियों को प्रणाम करते हुए, जिन्होंने महर्षि पतंजलि प्रणीत इस पतंजलि योगदर्शन को विशेष महत्व दिया आध्यात्मिक वेत्ताओं के लिए, जीवन वेत्ताओं के लिए, जो जीवन को जीना चाहते हैं और सुखपूर्वक आनंद के साथ अध्यात्म की ओर अग्रसर होना चाहते हैं, उन सब साधकों के लिए पतंजलि योगदर्शन, सांख्य और यदि छहों के छह दर्शन पढ़े जाएं तो बहुत आवश्यक, बहुत अच्छा रहेगा। परंतु यदि नहीं तो कम से कम पतंजलि योगदर्शन पढ़कर आप अपने जीवन को निश्चित दिशा दे सकते हैं, एक अच्छे आध्यात्मिक जीवन को जी सकते हैं। और पतंजलि योगपीठ का जो संकल्प है, आध्यात्मिक यौगिक विश्व का निर्माण करना, आध्यात्मिक योग में भारत का निर्माण करना, आइए इस संकल्प को पूर्ण करते हैं। परम श्रद्धेय स्वामी जी महाराज जो वर्तमान कालखंड के महर्षि पतंजलि हैं, आइए उनके विचारों को निश्चित रूप से सुनें, उनके जीवन को देखें। His life is his message, जैसे महात्मा गांधी कहा करते थे, मेरा जीवन ही मेरा संदेश है, ऐसे आधुनिक काल के महर्षि पतंजलि श्रद्धेय स्वामी जी महाराज का जीवन ही उनका संदेश है। आइए उनके बौद्धिक और व्यवहारिक ज्ञान को जीवन में उतारकर हम भी साधना के क्षेत्र में और आगे बढ़ें। आइए इस वार्ता को हम अगली बार भी जारी रखेंगे। आप सबको आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत प्रणाम।